Hello and welcome back to our YouTube channel Padhai With GURU CHELA. So my dear students, कैसे हैं आप सब? I just hope कि आप सभी अच्छे होंगे एंड बेहतर तरीके से आप लोग अपनी स्टडीज़ जो हैं कर रहे होंगे। आज ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल, काफ़ी इम्पोर्टेंट एंड काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने जा रहे हैं आप लोगों के स्किल इन्हेंसमेंट कंपलसरी कोर्स यानी कि SEC paper Your Laws Your Rights पर। अब तक हमने इस सब्जेक्ट की फर्स्ट यूनिट जो था the rule of law and the criminal justice system in India, अब तक हमने दो अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से हमने रूल ऑफ लॉ के कंसेप्ट को जाना, समझा एंड साथ ही जो Criminal Justice System है वो क्या है उसको भी हमने जानने की कोशिश की। अब हम आगे बढ़ते हुए चर्चा करने का प्रयास करने जा रहे हैं आप लोगों की next unit, unit 2, laws relating to criminal justice administration को। आज इस वीडियो के माध्यम से जस्ट हम आपको बताने का प्रयास करने जा रहे हैं कि अपकमिंग वीडियोस के माध्यम से हम कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास करने जाएंगे। सो, देखिए, ये एक क्विक इंट्रोडक्शन है आप लोगों की second unit laws relating to criminal justice administration का। आप इस वीडियो के माध्यम से जान पाएंगे कि अपकमिंग डेज में जो भी वीडियोस अपलोड होंगी उनमें कौन-कौन से टॉपिक्स जो हैं हम कवर कराने का प्रयास करेंगे। सो, देखिए, इसके अंदर बेसिकली जो आपको पढ़ना है वो है First Information Report यानी कि FIR, detention, arrest and bail. तो ये जो टॉपिक्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं from exam point of view. So आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड आपको बताते हैं पॉइंट टू पॉइंट कि कौन-कौन से टॉपिक्स को हम आने वाली वीडियोस में आपके लोगों के साथ चर्चा करने का प्रयास करेंगे। सो I just hope कि आपने इसके पिछले की जो वीडियोस हैं उनको देखा होगा जिसमें हमने आपको बताया है कि the concept of rule of law आखिरकार क्या है, criminal justice system in, in India जो है वो क्या है, दोनों जो हैं एक दूसरे से किस प्रकार रिलेटेड हैं। सो, देखिए, जैसे कि इस थीम का नेम है laws related to criminal justice administration. इसके अंदर बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पढ़ना है, जानना है कि आखिरकार ये Criminal Justice Administration जो है ये किसे रेफर करता है। वहीं इसके बाद आपको इसके अंदर पढ़ना है कि ऐसे कौन-कौन से लॉज हैं जो कि रिलेट करते हैं Criminal Justice Administration से। अगर हम बात करें इसके इंट्रोडक्शन के बारे में, सो देखिए, हर एक जो सिविलाइज्ड सोसाइटी है उसके अंदर क्या है कि जो Criminal Justice System जो है वो कंपोज्ड है लॉज से जो कि रिलेटेड हैं to the society's response to the crimes and the procedures of the administration.
जो भी सोसाइटी के अंदर क्राइम्स होते हैं, जो भी सोसाइटी के अंदर घटना घटती है, उससे रिलेटेड जितने भी लॉज हैं वो सभी के सभी जो हैं Criminal Justice Administration के अंतर्गत जो है रखे गए हैं। अगर हम बात करें इसके मेन ऑब्जेक्टिव के बारे में, इसके मेन पर्पस के बारे में, सो देखिए जो क्रिमिनल जस्टिस जो है उसका जो ऑब्जेक्टिव है, या फिर अगर हम ऑब्जेक्टिव्स की बात करें, क्रिमिनल लॉज की बात करें, तो ये जो है प्रोटेक्ट करते हैं सोसाइटी को against the wrong doers and the laws breakers. जो भी सोसाइटी के अंदर कानूनों को तोड़ता है, जो भी लॉ ब्रेकर्स है, या फिर जो सोसाइटी के अंदर कुछ भी गलत करता है, मर्डर करता है, चोरी करता है, उसके खिलाफ एक जो एक्शन है वो लिया जाता है इस Criminal Justice Administration के अंतर्गत। ठीक है, सो इसके जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है इसके अंदर आप ये जान पाएंगे कि आखिरकार जो Criminal Justice Administration है वो क्या है, जो कौन-कौन सी लॉज जो हैं जो रिलेटेड हैं Criminal Justice Administration से वो क्या हैं, किस प्रकार उनको आप जो है एक्सप्लेन कर पाएंगे एंड सो ऑन। अगर हम बात करें कुछ इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स के बारे में, सो देखिए इसके बाद हम बात करेंगे कुछ ऐसे ऑब्जेक्टिव्स जो कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को जो है बेहतर तरीके से जो है डिफाइन करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। Then इसके बाद हम बात करेंगे कि Types of Criminal Offences कौन-कौन से हैं, इंडिया के अंदर कौन-कौन से ऑफेंसेस को जो है क्रिमिनल ऑफेंसेस के अंदर रखा गया है, ये हम इसके अंदर जानने का प्रयास करेंगे। जिसमें सबसे पहले आप पढ़ेंगे कि कॉग्निजेबल ऑफेंसेस कौन-कौन से होते हैं, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस कौन-कौन से होते हैं, then bailable and non bailable offences कौन-कौन से होते हैं, then in the end आप जो है compoundable and non compoundable offences के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। वहीं अगर हम बात करें ऑफेंसेस के बारे में, अगर हम बात करें सबसे पहले कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के बारे में, सो ये जो ऑफेंसेस हैं इसके अंदर क्या है कि police have authority to arrest the persons accused of committing crime without a warrant. इसमें पुलिस क्या है, उसके पास ये अथॉरिटी है कि वो बिना वारंट के जो है, जो जिसने क्राइम किया है उसको अरेस्ट कर सकती है। इसमें कौन-कौन से क्राइम को शामिल किया गया है अगर इसके बारे में बात करें तो इसमें kidnapping, rape, death on account of dowry, murder, theft, इन सभी के सभी क्राइम्स को इस कॉग्निजेबल ऑफेंस के अंतर्गत रखा गया है। वाइल अदर हैंड अगर हम बात करें नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के बारे में, तो ये जो हैं इतने सीरियस जो नेचर के जो ऑफेंसेस हैं वो नहीं हैं जैसे कि कॉग्निजेबल ऑफेंसेस हैं। इसमें क्या है कि a police officer has no authority to arrest without warrant. इसमें पुलिस के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो बिना वारंट के जो है किसी भी मुजरिम को, किसी भी क्रिमिनल को जो है वो गिरफ्तार कर सके। ठीक है, इसके अंदर अगर हम कुछ ऑफेंसेस को रखें तो इसमें आते हैं causing public nuisance, cheating and so on. ठीक है, Then इसके बाद हम बेलेबल नॉन बेलेबल ऑफेंसेस के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ेंगे। Then compoundable non compoundable offences के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो है cognizable offences and non cognizable offences from exam point of view. Then इसके बाद है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि है First Information Report यानी कि FIR। FIR क्या है कि it is a document that is prepared by the police. ये एक तरीके का डॉक्यूमेंट है जो कि पुलिस के द्वारा जो है प्रिपेयर किया जाता है on receipt of the information about commission और अकरेंस ऑफ एन ऑफेंस। जो भी सोसाइटी के अंदर कोई ऑफेंस घटता है, कोई भी घटना घटती है, ठीक है, जो भी उसके बारे में जो भी उसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है उसको as a document, as a legal document के तौर पर हम FIR के रूप में रखते हैं। And it can be filed in the cases of cognizable offences only. इसकी जो खास बात है वो ये है वो ये है कि ये जो है केवल कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के अंतर्गत ही आप जो है फाइल कर पाते हैं, यानी कि जो First Information Report है वो केवल सीरियस क्राइम्स के लिए ही रखी गई है। जैसे किसी के साथ रेप हो जाए, किसी का मर्डर हो जाए, किसी की death on account of dowry हो जाए, इन सीरियस क्राइम्स के लिए जो है FIR जो है वो फाइल की जाती है। वहीं नेक्स्ट जो है वो है कंप्लेंट। लेकिन कंप्लेंट को पढ़ने से पहले हम अगर आपको बताएं कि First Information Report में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे, इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि who can file First Information Report, कौन है वो जो कि First Information Report जो है फाइल कर सकता है, क्या-क्या उसका प्रोसीजर है, कैसे हम FIR को जो है फाइल करेंगे, then कौन-कौन से कंटेंट रखे गए हैं, क्या इंपॉर्टेंस है First Information Report का, ये भी हम इसके अंदर पढ़ने का प्रयास करेंगे। Then in the last, in case of refuse of file FIR by police, अगर पुलिस जो है FIR file करने से रिफ्यूज़ कर दे तब हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास कौन-कौन से अधिकार हैं, इन सभी के बारे में हम विस्तार पूर्वक इस First Information Report जब हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर हम इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। Then next है कंप्लेंट। अगर हम कंप्लेंट की बात करें तो देखिए कंप्लेंट जो है उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि कंप्लेंट का मतलब ये है, ये भी एक तरीके की FIR के तौर पर ही होती है, लेकिन FIR जो है वो सीरियस केसेस को लेकर फाइल करी जाती है, कंप्लेंट जो है वो सीरियस केसेस के लिए फाइल नहीं की जाती है। वहीं इसके बाद जो Arrest and Detention है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। बेसिकली जो कंप्लेंट है एंड जो Arrest and Detention है ये जो है मोस्ट इंपोर्टेंट टूल्स हैं for the investigation of an offence. किसी भी ऑफेंस की इन्वेस्टिगेशन के लिए ये जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल्स हैं। इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि who can arrest, हमें जो है कौन अरेस्ट कर सकता है, प्रोसीजर क्या है अरेस्ट करने का, एंड हमारे पास कौन-कौन से राइट्स हैं एक अरेस्टेड पर्सन के पास जो है कौन-कौन से राइट्स हैं, इनके बारे में हम इसके, इसके अंदर पढ़ने का प्रयास करेंगे।
Then Detention की बात करें तो इसमें हम पढ़ेंगे कि कैसे अरेस्टेड पर्सन को डिटेंशन जो है दिया जाता है। देन इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट टॉपिक बेल। बेल के अंदर हम पढ़ेंगे कि आखिरकार बेल क्या है, कैसे क्या क्या प्रोसीजर होता है बेल का, एंड कितने तरीके की बेल हैं, जिसमें रेगुलर बेल है, इंटरिम बेल है, एंटिसिपेटरी बेल है। इन तीन तरीके की बेल के बारे में हम इसके अंदर पढ़ने का प्रयास करेंगे। देन कौन कौन सी कंडीशंस रखी जाती हैं बेल पर, ये भी हम इसके अंदर प्रयास करेंगे जानने का। Then in the last cancellation of bail भी हम इसके अंदर पढ़ने का प्रयास करेंगे। देन इसके बाद समरी पॉइंट्स को देखेंगे, कुछ ऐसे मेन मेन पॉइंट्स को हम इसके अंदर शामिल करेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है from exam point of view. And in the last suggested readings, इसके अंदर हम कुछ ऐसी रीडिंग्स, कुछ ऐसे वेब लिंक्स को सजेस्ट करेंगे जिनकी हेल्प से आप लोग जो हैं इस यूनिट को बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर पाएँ। सो ओवरऑल ये एक बेसिक क्विक इंट्रोडक्शन था आप लोगों की यूनिट टू, जो कि है laws related to criminal justice administration के लिए। आ, आ, जो इतनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनके माध्यम से हम हर एक टॉपिक को बेहतर तरीके से आप लोगों को समझाने का प्रयास करेंगे। सो, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। I just hope you understand each and everything very well. अगर आपके कुछ भी डाउट्स हैं, कुछ भी आपकी क्वेरीज हैं, तो बेझिझक आप लोग जो हैं कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। हम पूरा ट्राई करेंगे आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने का, आपके डाउट्स को क्लियर करने का। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Padhai With GURU CHELA को नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करते हुए जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे, किसी भी प्रकार का इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक भी हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। आपको जस्ट सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना है एंड उसमें दिए गए लिंक पर क्लिक कर कर आप जो हैं Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। वहाँ पर जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया गया है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो वेब लिंक्स हैं उनकी हेल्प से जो है बेहतर तरीके से आप कंसेप्ट्स को क्लियर कर सकते हैं। वहीं अगर आपके कुछ भी क्वेरीज हैं, कुछ भी आपके पर्सनल सजेशंस हैं जिन्हें आप सेंड करना चाहें तो आप हमारे Instagram पेज को फॉलो कर सकते हैं, जिसका आईडी जो है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। आप सिंपली Instagram पर सर्च कर कर देखेंगे कि Padhai With GURU CHELA, तो सिंपली आप देख पाएंगे एंड उसको फॉलो कीजिए एंड वहाँ पर जो अपनी क्वेरीज को, अपने सजेशंस को सेंड कीजिए। आप जो है हमारी मेल आईडी padhaiwithguruchela@gmail.com के माध्यम से भी आप लोग अपने जो सजेशंस हैं उनको सेंड कर सकते हैं। सो, इसी के साथ thank you for watching this video. Stay home, stay safe, stay indoors.